NewsClick के दर्शकों को हम बता दें कि भारत ने एक बार फिर अपना नाम ग्लोबली रोशन किया है और इस बार 12 चैंपियंस जो घोषित किए हैं अमेरिका से, जो पुरस्कार इस बार उन्होंने अनाउंस किया है, उसमें एक भारत से हैं। अंजलि, आपका स्वागत है। अंजलि भारद्वाज एक ऐसा नाम है जो बहुत लंबे समय से सूचना के अधिकार, भोजन के अधिकार, पारदर्शिता, जवाबदेही और तमाम मुद्दों पर, मतलब आपकी काम की बहुत लंबी लिस्ट है जो आप खुद बताएं, इन पर बहुत सक्रिय ढंग से काम करती रही हैं। निर्भीकता से जिस भी तरह का करप्शन हो, जिस भी तरह की एक छुपाने की कोशिश सरकारें करती रही हैं, उसका पर्दाफाश करने की जो पूरी मुहिम रही है, जिसमें जन भागीदारी रही है, लोगों को पार्टिसिपेट करने की जो भागीदारी रही है, उसका एक हिस्सा रही हैं। तो हम अंजलि से जानना चाहेंगे कि अंजलि, ये जो एक मोमेंट है कि आपको 12 ग्लोबल चैंपियंस में से एक आप चुनी गई हैं, तो ये क्या मुहिम एक ग्लोबली चल रही है जहाँ पे ट्रांसपेरेंसी की बात या भ्रष्टाचार रोकने की बात और जनता की शिरकत की बात है, ये क्या दरअसल बाकी जो आपके संगी साथी हैं जिन्होंने चुना गया उनके बारे में भी कुछ बताइए।
देखिए भाषा, जो पारदर्शिता की बात है और जवाबदेही की बात है, ये तो लोकतंत्र में सबसे बुनियादी बात है, क्योंकि अगर लोगों के पास अधिकार नहीं है सरकार क्या कर रही है ये जानने का, क्योंकि of the people, by the people, for the people की बात तो हम सुनते रहते हैं, पर उसका मतलब कोई नहीं है अगर लोग ये ना जान पाएँ कि उनके नाम पर क्या काम किया जा रहा है, क्या पॉलिसीज़ बनाई जा रही हैं, क्या खर्चा किया जा रहा है, क्या कानून बनाए जा रहे हैं। तो पारदर्शिता की जो लड़ाई है वो लोकतंत्र की लड़ाई है और जवाबदेही, सरकार से जवाब लेना और सरकार को जवाबदेह बनाना एक अधिकार भी है और कहीं पर हमारी एक मौलिक जिम्मेदारी भी है, क्योंकि अगर लोकतंत्र में लोग ये काम नहीं करेंगे तो लोकतंत्र सही मायने में चल ही नहीं सकता है। तो ये ग्लोबली भी इसकी एक समझ बनी है, इंक्रीजिंगली बनी है कि पारदर्शिता और जवाबदेही ज़रूरी है। और अभी जो अवार्ड की आपने ज़िक्र किया, वो अवार्ड भी दिया गया है ऐसे लोगों को, बारह लोगों को विश्व में, जिन्होंने जो कि पारदर्शिता और जवाबदेही और भ्रष्टाचार के खिलाफ के, के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। मुझे लगता है कि हमारे देश में अगर हम देखें तो सूचना के अधिकार, पारदर्शिता की जो मुहिम है, जो संघर्ष है, वो एक बहुत ही लंबा संघर्ष रहा है। मैं खुद इस संघर्ष में दो दशक से ज़्यादा से जुड़ी हूँ, तो मैं जानती हूँ कि ये जो संघर्ष चला है ये किसी एक वर्ग का संघर्ष नहीं रहा। ये across backgrounds, across social backgrounds, सबसे मार्जिनलाइज्ड तबकों से लेकर हमारे लॉयर्स देश में जो हैं, बुद्धिजीवी देश में जो हैं, सभी ने मिलकर इसकी मांग करी है। और
कि मुझे लगता था कि जो सूचना का अधिकार था, जो उसकी पूरी लड़ाई थी, उससे पहले जो कॉन्सेप्ट था मिडिल क्लास में कि सूचना मतलब जो पढ़े लिखे तबका है उसके पास होनी चाहिए, जो कॉलेज जा रहा है उसके पास होनी चाहिए, पत्रकार के पास होनी चाहिए। लेकिन जो सूचना के अधिकार का पूरा आंदोलन चला, इसने तो पूरा जो परिधि थी, जो परिप्रेक्ष्य था, वो बदल दिया, क्योंकि यहाँ तो गांव के लोग, खेत में काम करने वाले लोग, मजदूरी काम कर, ये कैसे संभव हुआ?
बिल्कुल, और आ, आपने सही कहा कि ये जो पूरा सिस्टम के से जो सवाल का आ, बात है, ये मांग केवल बुद्धिजीवी या उस वर्ग से नहीं आई, ये बिल्कुल रोज़मर्रा में वर्किंग क्लास जिसको हम कहते हैं, मार्जिनलाइज्ड हाशिए पे रहने वाली कम्युनिटी से भी आई है। क्योंकि कहीं पर ये समझ बनी लोगों की कि जब तक उनके पास सूचना नहीं है वो अपने दूसरे अधिकारों को नहीं हासिल कर सकते। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। हम लोग सतर्क नागरिक संगठन से जुड़ी हूँ मैं, तो हम लोग यहाँ बस्तियों में, दिल्ली की बस्तियों में आ, जाते हैं, काम होता है, बातचीत होती है। जब दिल्ली में सूचना का अधिकार कानून आया 2002 में, तो मुझे याद है हमने जाके मीटिंग करी और मीटिंग में चर्चा हुई कि मैंने कहा कि भाई सूचना का अधिकार कानून आया, बहुत ही बढ़िया कानून है, सब इस्तेमाल करेंगे अब हम लोग। तो एक महिला ने खड़े होके कहा, राशन तो मिलता नहीं, सूचना का क्या करेंगे? और समझ में ये आई बात कि लोगों को सूचना में इतनी दिलचस्पी नहीं है, वो तो सूचना इसलिए चाहते हैं क्योंकि वो अपने दूसरे संघर्ष, जिससे कि उनके जो बुनियादी अधिकार हैं जो उन्हें मिलते नहीं भ्रष्टाचार के कारण, अब्यूज़ ऑफ पावर के कारण, वो उन्हें ले सकें। तो लोगों ने इस्तेमाल किया। यहीं की मैं बात आपको बताती हूँ, लोगों ने अपने राशन दुकानदारों के जो राशन दुकानें चलती हैं उसके रिकॉर्ड्स को एक्सेस किया। जो स्टॉक रजिस्टर, सेल रजिस्टर सामने आए तो पता चला हर महीने राशन आता है पर किसी को मिलता नहीं, वो सारा राशन ब्लैक मार्केट में बिक जाता है। रिकॉर्ड सामने आने से लोगों ने जन सुनवाई करी, उन्होंने सारे अधिकारियों को बुला लिया, दुकानदारों को बुला लिया और रिकॉर्ड सामने रख दिया और कहा कि कैसे हो रही है ये चोरी। तो उससे एक जवाबदेही का माहौल पैदा हुआ और लोगों को उनका राशन वास्तव में मिलने लगा। तो समझ में ये आने लगी कि ये जो लिंक है, Between your ability to get information, आप कित इन सूचना ले पा रहे हैं कि नहीं, और आप अपने दूसरे अधिकार फिर ले पा रहे हैं कि नहीं, उसके बीच में एक लिंक जो है वो लोगों ने समझा है। वो चाहे उनके मिनिमम वेजेस, न्यूनतम मजदूरी की बात हो, चाहे राशन की हो, चाहे पेंशन की हो, चाहे आप अस्पताल जाएं और आपको दवाई देने से मना कर दिया जाए कि दवाई का स्टॉक ख़त्म हो चुका है, तो लोग आज RTI लगाते हैं और कहते हैं दिखाइए स्टॉक रजिस्टर, हम देखना चाहते हैं कि क्यों नहीं है।
अच्छा, क्या यही वजह रही कि जो RTI है, RTI कमिश्नर्स को लेकर भी आप संघर्ष करती रही कि उनकी नियुक्ति नियुक्ति हो, लेकिन RTI पर भी बहुत तीखा हमला, सूचना मिलना बहुत मुश्किल, जो सूचना आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति बहुत मुश्किल, और इसके अलावा जो RTI एक्टिविस्ट हैं उनको सीधे सीधे हमले का शिकार होना पड़ा, बहुत से लोगों की जानें गई।
जी देखिए, सूचना का अधिकार जो हमारे देश में है, आ, कानून तो बहुत अच्छा माना जाता है, पर हर साल हमारे देश में 60 लाख से ज़्यादा RTI एप्लीकेशन डलती हैं और वो RTI एप्ली जी, और वो RTI एप्लीकेशन को एक प्रांत या एक राज्य या एक तबके से नहीं आती हैं, वो पूरे देश में अलग-अलग जगह से लोग डालते हैं और दो तरह की चीज़ें मांगते हैं लोग सूचना उस पर।
साठ लाख।
एक, हाईएस्ट ऑफिसेस से लोग जवाबदेही मांगते हैं, वो प्राइम मिनिस्टर का दफ्तर हो जहां पूछा जाता है कि पीएम केयर्स का पैसा कहां से आ रहा है बताइए, कहां खर्च हो रहा है ये बताइए, कोविड के दिन है तो हम जानना चाहते हैं। लोग सूचना मांगते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में कि आप बताइए कि कहां से पैसे आ रहे हैं पॉलिटिकल पार्टी में और आप उन्हीं के लिए फिर काम करेंगे, तो वो भी सूचना मांगी जा रही है। सूचना मांगी जा रही है हमारे न्यायाधीशों से, उनसे कहा जा रहा है अपने एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ दिखाइए जिससे हम जान सकें कि कहीं जुडिशल करप्शन तो नहीं हो रही है। और दूसरी तरफ लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के बारे में सूचना मांग रहे हैं, जैसे मैंने कहा राशन, पेंशन, अस्पतालों में सूचना, अपने बच्चों की पढ़ाई नहीं हो रही अगर सरकारी स्कूलों में तो लोग RTI लगा रहे हैं। तो ये जो सूचना के अधिकार का इस्तेमाल है, इससे जाहिर है कि लोगों को तो बहुत सशक्तिकरण हो रहा है। पर मैं हमेशा कहती हूँ ना कि इंफॉर्मेशन इज़ पावर, हम समझते हैं ये बात को, तो शेयरिंग जब इंफॉर्मेशन, सूचना जब देनी पड़ती है तो जिसके पास सूचना है उसे लगता है कि मेरी ताकत छिन रही है। तो एक बैकलैश हमने देखा है लगातार होते हुए, जो लोग सूचना मांगते हैं उन्हें प्रताड़ित किया जाता है। असंख्य लोगों को मैं जानती हूँ जिनको अटैक्स भी हुए हैं और धमकियां तो बहुतों को ही हुई हैं, और इसमें से 80 से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनकी हत्या कर दी गई है केवल इसलिए क्योंकि उन्होंने सूचना मांगने की जुर्रत की और उस सूचना को इस्तेमाल करके उन्होंने भ्रष्टाचार और अन्य अनियमितताओं को उन्होंने उजागर किया। तो लोग जो हैं लेकिन सूचना मांगते हैं डटकर, फिर भी डरते नहीं हैं।
मतलब अभी भी अभी भी मांग रहे हैं।
बिल्कुल, मैंने आपको कहा 60 लाख से ज़्यादा RTI एप्लीकेशन हमारे देश में हर साल लगती है। ग्लोबली इतनी RTI एप्लीकेशंस किसी देश में नहीं लगती हैं, ये रिकॉर्ड है। और दूसरी बात, जो आपने कहा कि देखिए सरकारें जो हैं और जो सिस्टम है वो कोशिश करता है कि किसी भी तरीके से सूचना ना दी जाए। तो एक तो जो सूचना मांगने वाला है उसे दबाने की कोशिश है, सवाल पूछने वाले की को दबाने की कोशिश है, और दूसरा जो स, सवाल का जवाब दिलाने के लिए जो इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं इस कानून में, सूचना के अधिकार कानून में, उस पर भी अटैक है। तो मैं मैं इसी इसी में दो चीज़ें लाना चाहूँगी। एक अटैक तो है कि सरकारें समझ गई हैं कि अगर वो सूचना आयोग, जो कि ट्रांसपेरेंसी वॉचडॉग है, जिनका काम है कि हमारे देश में अगर सूचना नहीं मिल रही तो वो पेनल्टी लगा सकें और वो सरकार को डायरेक्ट कर सकें कि आपको सूचना देनी है, उनकी नियुक्ति ही नहीं की जाती। तो सालों साल बीत जाते हैं और सरकार जो है, अब आप सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन को अगर देख लें, केंद्रीय सूचना आयोग में एक भी सूचना आयुक्त की नियुक्ति नहीं की गई है इस सरकार में पिछले सात साल में, जब तक कि लोग कोर्ट नहीं गए। कोर्ट तक जाना पड़ता है, कोर्ट फिर सरकार को आदेश देते हैं तो जाके नियुक्ति होती है। तो उसके कारण खाली पद पड़े रहते हैं, लोगों की जो शिकायतें हैं, अपील्स हैं, कोई जवाब नहीं आता, सालों साल वेट करना पड़ता है।
वो जवाब भी नहीं आ पाते होंगे।
तो आप ये सोचिए कि अगर किसी महिला को उसकी ओल्ड एज पेंशन नहीं मिल रही और उसे चार साल इंतज़ार करना पड़ा उसकी सूचना का, तो क्या सूचना का मायने रहा। तो एक तो ये तरीका है जो सरकारों ने अपनाया है। दूसरा, पिछले साल तो सरकार ने हमारे देश में पंद्रह साल हो गए RTI कानून को आए हुए, पहली बार 2019 में इस कानून को संशोधित किया गया और संशोधन में सरकार ने एक काम किया है, उन्होंने अपने पास ताकत ले ली है कि जो भी सूचना आयुक्त हैं इस देश में, उनकी सैलरी, तनख्वाह, उनकी पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट्स और उनके कार्यकाल अब सरकार तय करेगी। तो इस
जिसका जिसका जो शुरू से बहुत ध्यान रखा गया था कानून बनते समय भी, जो पूरा प्रोसेस था उसमें बहुत ध्यान रखा गया था कि वो इंडिपेंडेंट रहे।
बिल्कुल, क्योंकि अगर सूचना आयुक्त इंडिपेंडेंट नहीं है तो वो तो वैसे ही डरेंगे सरकार से और कभी सूचना दिलवाएंगे ही नहीं लोगों को। अब जाहिर है कि आयुक्तों के सर पे एक तरह से तलवार टंग गई है। तो अगर आप और मैं कोई भी जाकर सूचना मांगते हैं और वो सूचना सरकार नहीं देना चाहती, तो आयुक्त को एक तरह से डर रहता है कि अगर मैं ये सूचना देने के लिए डायरेक्ट कर दूं तो मेरी पेंशन का क्या होगा, मेरे कार्यकाल का क्या होगा। तो ये जो है संशोधन, बहुत ही खराब संशोधन लाया गया। तो इससे बिल्कुल रवैया जो है सरकार का, उससे साफ हो रहा है कि सरकार जवाब नहीं देना चाहती और जो सवाल पूछ रहे हैं और जो पूरा महकमा बना है सवाल का जवाब दिलवाने के लिए, उस पर पूरी तरह से प्रहार है।
एक चीज़ जो इसके साथ साथ जब आप बोल रही थी तो मेरे दिमाग में आ रही थी कि सूचना लोग इसलिए भी जानना चाहते हैं कि जो भ्रष्टाचार है उसे रोका जा सके, जो उनका अधिकार है उस पर अगर आघात है, तो अगर सरकार नहीं चाह रही या ये कोशिश कर रही है कि सूचना कम मिले, तो क्या इसका इनडायरेक्ट मतलब ये होगा कि जो करप्शन वाला पूरा प्रोसेस है उसे सरकार चलने देना चाहती है?
देखिए, कोई पारदर्शिता क्यों नहीं चाहेगा, सीधी सी बात है, अगर आप कुछ छुपाना चाहते हैं और सूचना के अधिकार का इस्तेमाल करके लोग दो तीन तरह की ही चीज़ें उजागर करते हैं। एक, भ्रष्टाचार जो कि पैसे में हेराफेरी है। दूसरा, मानव अधिकारों का हनन, क्योंकि अगर अब्यूज़ ऑफ पावर होता है, कहीं पर एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स होती हैं, लोग सूचना मांगते हैं इस कानून के तहत। और जब सरकार नहीं देना चाहती वो सूचना, तो मतलब कि कुछ छुपाने को है। जाहिर सी बात है, हम तो हमेशा ये कहते हैं कि अगर कुछ गलत नहीं हुआ तो छुपाने की क्या ज़रूरत है। पर ये बहुत चिंताजनक बात है कि ट्रेडिशनली, मैं ये वैसे कहती हूँ कि ट्रेडिशनली ग्लोबली भी कोई सरकारें खुशी से सूचना नहीं देना चाहती, लेकिन पिछले सात साल में हमने देखा है कि ये जो सूचना लेने की प्रक्रिया है वो और जटिल होती जा रही है और एक माइंडसेट जो है वो बहुत वरीसम है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देती हूँ। भोपाल में कुछ साल पहले, भोपाल के बिल्कुल बाहर एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स का एक मामला था, उसमें लोगों ने सूचना मांगी तो हमारे जो एमओएस थे आ, आ, सरकार में, उन्होंने कहा कि हमारे देश में बहुत ख़राब कल्चर आ गया है, लोग सूचनाएं मांगते हैं, सरकार पर विश्वास नहीं करते। तो उनका ये कहना था कि आप सूचना मत मांगिए, सरकार पर विश्वास करके सरकार को अपना काम करने दीजिए, हमें क्यों बताना है आपको। और ये जो सोच है ये बहुत ही आ, मुझे लगता है एक तरह से आ, बिल्कुल एंटी डेमोक्रेटिक सोच है, क्योंकि लोकतंत्र में तो मेरी सरकार है तो मैं क्यों नहीं जानूंगी कि सरकार क्या कर रही है, और मेरा पैसा है, मेरे ही देश में मैं, मैं जानना चाहती हूँ एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग हो रही है या कहीं पर चोरी हो रही है, तो मैं उसमें सवाल पूछना चाहती हूँ।
तो मेरा पैसा है।
और दूसरी बात यह है कि अगर मैं सूचना मांगती हूँ तो उसमें क्या आपत्ति है। ट्रस्ट तो बढ़ता है जब पारदर्शिता होती है, कहीं पर भी खुलासा होता है, चीज़ें खुले से होती हैं, तो उसमें तो लोगों को ट्रस्ट बढ़ता है सरकार में, घटता थोड़ी है। और दूसरी चीज़ ये है कि आज तो हम देख रहे हैं कि जो भी सवाल उठाते हैं वो चाहे मीडिया हाउसेज हों, वो चाहे लोग हों, उनको अलग अलग तरह से लेबल किया जाता है। कभी किसी को एंटी नेशनल कहा जाता है, कभी किसी को कुछ और बोल नाम से बुलाया जाता है और एक तरह से लेबलिंग का जो दौर चल रहा है हमारे देश में, ये पूरे जो पारदर्शिता और जवाबदेही का जो ढांचा बनाने की इतने सालों से डिसेंट्रलाइज्ड कोशिश हुई है, उसे कहीं पर चोट पहुँचा रहा है। अब जब प्रधानमंत्री खड़े होकर फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहेंगे कि आंदोलनजीवी जो हैं, आंदोलनजीवी क्या कर रहे हैं, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आंदोलनजीवी परजीवी हैं।
परजीवी।
तो ऐसे में एक पूरा नैरेटिव जो बनता जा रहा है, मुझे लगता है कि वो बड़ा खतरनाक है लोकतंत्र के लिए। और जहाँ से भी लोगों की जो कोशिशें हैं सवाल पूछने की, अगर उनके साथ में कुछ रिकग्निशन होती है उसकी, तो वो एक अच्छा ही लगता है ऐसे माहौल में।
जैसे ऐसे माहौल में दोबारा अपने पहले सवाल पे कि ये जो पुरस्कार मिला है आपको, आप बारह ग्लोबल चैम्पियंस में से एक हैं, तो क्या लगता है कि इस समय जो लड़ाई बहुत मुश्किल दौर में है और सरकार सूचना, जानकारी, सवाल और सबसे बड़ी बात है सवाल पूछना, तो उसमें आगे का रास्ता क्या दिखाई दे रहा है?
देखिए, बहुत सारी चीज़ें जो हमने अभी डिस्कस भी करी, मुझे लगता है कि चिंता का विषय बनती हैं, <clears throat> बहुत बार डिस्करेजिंग भी लगती हैं हम सबको, लेकिन जो एक चीज़ मुझे लगता है कि बहुत होप देती है, जो हमें हिम्मत बंधाती है, वो ये है कि लोगों ने सवाल पूछना बंद नहीं किया है। चाहे वो RTI के ज़रिए से हो, चाहे RTI के बगैर हो, सू, सूचना मांगने का, सवाल पूछने का, जवाबदेही जो है बांधने का, वो दौर चले ही जा रहा है। प्रोटेस्ट रुके नहीं हैं, लोगों के ऊपर कितनी भी को कितना भी प्रताड़ित करे सरकार, लोग सड़कों पर उतर रहे हैं, अपनी आवाज़ बुलंद लगातार किए हुए हैं। और मैं तो ये भी कहती हूँ कि जो 60 लाख RTI हमारे देश में लगती है, सूचना मांगते हैं, ये भी लोग वही बात हमारे को दिखा रहे हैं कि इन सब चीज़ों से लोकतंत्र में कोई डरने वाला नहीं है। इन सब चीज़ों से बल्कि लोगों को प्रोत्साहन मिलता है, उन्हें लगता है कि इतना अगर एक पूरा प्रोपेगेंडा चल रहा है तो कुछ दाल में काला है। तो ये जो आ, कोई भी सरकार हो, आ, उन्हें ये समझने की ज़रूरत है कि कोर्स करेक्शन होना है, और अगर सरकारें ये नहीं समझती तो लोग लोकतंत्र में बहुत अच्छे से समझाना भी जानते हैं लोगों सरकारों को। वो प्रोटेस्ट भी करेंगे, नॉन वायलेंटली करेंगे, वो अपनी बात रखेंगे, सूचनाएं मांगेंगे और मांगते रहेंगे। तो ये
जी, तो ये प्रक्रिया जारी रहेगी।
बिल्कुल।
तो ये बहुत अच्छा है कि ना हम सूचना मांगना रोकेंगे, और 60 लाख आपने बताया ही कि 60 लाख लोग मांग रहे हैं और पारदर्शिता और जवाबदेही सरकार से। तो उम्मीद करते हैं कि आपको जो पुरस्कार मिला है उसका असर भी देर तक रहेगा और आगे ये कारवान वैसे ही चलता रहेगा। शुक्रिया।